हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि निर्देशन का अर्थ क्या होता है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, उसका महत्व क्या है, और इसके बाद कुछ कुछ समस्याएं बनती हैं और उन समस्याओं की वजह से ही इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि निर्देशन की कुछ कुछ ऐसी टेक्निक्स होती हैं, कुछ ऐसे सिद्धांत जो हमें बताते हैं कि निर्देशन की किस तरह की टेक्निक्स को यूज करना है। तो उन सिद्धांतों की बात करेंगे हम लोग अपने इस वीडियो में। अब इसी में हम लोगों ने ये सब देख लिया है, देखेंगे अब निर्देशन के सिद्धांत क्या क्या है, उसको भी देख लेते हैं और उसके बाद से हमारा चैप्टर का काफी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है वो कवर हो जाएगा। देखिए, संगठन में जो भी काम करने वाले व्यक्ति होते हैं ना, वो अलग-अलग पृष्ठभूमियों से आते हैं, उनकी उनके बैकग्राउंड्स अलग-अलग रहते हैं, उनकी एक्सपेक्टेशंस अलग-अलग होती हैं कि उनको क्या-क्या चीजें ऑफर की जाएंगी, उनको किस तरह का काम मिलेगा, और साथ-साथ में उनके रोल्स भी अलग-अलग होते हैं, उनकी जो भूमिकाएं होती हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में वो अलग-अलग होती हैं। तो अलग-अलग पृष्ठभूमि है, आशाएं अलग हैं और भूमिकाएं अलग हैं। इस वजह से जो निर्देशन है बहुत कठिन हो जाता है, किसको किस तरह की बात कही जाए, किसको कौन सी बात बोली जाए, है ना। एक जैसा इंस्ट्रक्शन सारे लोगों को देना नहीं है कि लाउड स्पीकर पे आपने सारे लोगों को एक साथ बोल दिया, सबका काम चल गया, ऐसा तो होता नहीं है। तो कॉम्प्लेक्स हो जाता है, क्या बड़ा कठिन हो जाता है प्रभावी निर्देशन, इफेक्टिव डायरेक्टिंग जो है वो डिफिकल्ट हो जाती है। और इस वजह से हमें कुछ ब्रॉड प्रिंसिपल्स बताए गए हैं, कुछ ऐसे सिद्धांत बताए गए हैं जिनका हम पालन करेंगे, कोई भी प्रबंधक पालन करेगा तो वो निर्देशन को की जो प्रक्रिया है उसको ज्यादा प्रभावी बना सकता है। और उन्हीं सारे सिद्धांतों को हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो पहला जो सिद्धांत आता है वो आता है अधिकतम व्यक्तिगत योगदान संभव बना पाओ आप। आप ऐसा माहौल दो कि जो भी संगठन के उद्देश्य हैं, संगठनिक उद्देश्य भी बोलते हैं, संगठनात्मक उद्देश्य भी बोलते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स भी बोलते हैं, उनकी तरफ जो भी काम करने वाले व्यक्ति हैं वो अपना मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन दे पाए, अधिकतम योगदान योगदान दे पाए। आप ऐसा माहौल बनाओ। और ऐसा माहौल कैसे कैसे बन सकता है, तो कुछ कुछ तरीके होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन लोगों को पैसे से बहुत मतलब होता है, तो आप उनको इतना इंसेंटिव दो, इतने पैसे दो कि उनको काम करने में अच्छा लगे, कि उनको अच्छा रिटर्न मिलेगा। कुछ लोगों को गैर वित्तीय प्रतिफल भी होता है, ठीक है, मान सम्मान है, उनका नाम आ रहा है, कई बार आर एन डी भी काम होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, उसमें भी कुछ जो एम्प्लॉइज काम करके देते हैं उनका भी नाम आता है, तो इस तरह की चीजें भी होती हैं। बाकी पर्क्स भी होते हैं, आपको कार लेकर के जा रही है, कार छोड़ने जा रही है, बहुत सारी चीजें छोटी छोटी होती हैं। तो आप इंसेंटिव्स अच्छे दो और साथ में एक अच्छा क्लियर मोटिवेशन प्लान हो। क्या हो? मोटिवेशन प्लान आपका काफी क्लियर हो, तो इससे क्या हो जाएगा, जो भी कर्मचारी हैं वो अपना अधिकतम योगदान देने की कोशिश करेंगे, ठीक। तो ये एक सिद्धांत है, आप इसका पालन करेंगे तो आपके यहाँ पर निर्देशन ज्यादा अच्छा और ज्यादा प्रभावी हो सकता है। दूसरा क्या है, संगठनिक उद्देश्यों में तालमेल रखो। किसके साथ? संगठन के आपस में उद्देश्यों के अंदर भी तालमेल होना चाहिए, अलग अलग डिपार्टमेंट्स के बीच में तालमेल चल रहा हो तभी तो पूरे संगठन के उद्देश्यों का तालमेल हो पाएगा। ये हम लोगों ने प्लानिंग वाले चैप्टर पढ़ा हुआ था। साथ में जो व्यक्तिगत उद्देश्य हैं एम्प्लॉइज के, उनके साथ भी तालमेल हो। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि जो एम्प्लॉइज हैं वो क्या चाहते हैं कि उनको कम से कम काम करना पड़े, ज्यादा से ज्यादा पैसा मिले।
और जो संगठन है वो क्या चाहता है कि इंप्लॉइज ज्यादा से ज्यादा काम करें, कम से कम पैसा लें, है ना। तो एकदम कॉन्ट्रडिक्शन है। ऐसे में जो मैनेजर्स होते हैं उनका ये रोल होता है कि आप बताओ, आप उनको विश्वास दिलाओ कि जो कार्य कुशलता है एम्प्लॉयज की, जो प्रोडक्टिविटी है और उनको जो पैसे दिए जा रहे हैं, जो उनको पारिश्रमिक दिया जा रहा है, वो एक दूसरे के पूरक हैं। तो जितनी ज्यादा आपकी प्रोडक्टिविटी होगी उतने ही ज्यादा आपको पैसे मिलेंगे, ये विश्वास दिलाना, ठीक। अच्छा, ये क्यों होता है ऐसा? क्योंकि संगठनिक उद्देश्यों में द्वंद्व हो जाता है, किसका, व्यक्तिगत और संगठनिक उद्देश्यों में, तो इसको भी ध्यान रखना। तीसरा क्या है, आदेश की एकता। ये हम लोगों ने हेनरी फेयोल का जो प्रशासनिक सिद्धांत चौदह उनमें भी देखा था, यूनिटी ऑफ कमांड, कि एक कर्मचारी को एक ही इंसान क्या दे, आदेश दे। ऐसी स्थिति में कंफ्यूजन नहीं होगा, उसको पता है कि हाँ इन्होंने ये बोला था, मुझे पता है कि यही बोला था, यही करना है, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो ये हमारा हो जाता है क्या, यूनिटी ऑफ कमांड। काफी इंपॉर्टेंट है, सॉरी ये वाला एस्पेक्ट है। प्रत्येक कर्मचारी को केवल एक ही उच्च अधिकारी से आदेश मिलना चाहिए, ठीक। चौथा क्या है, चौथा पॉइंट आता है निर्देशन की तकनीकों की उपयुक्तता, मतलब आप किस तरह से डायरेक्ट कर रहे हो। तो देखो, कर्मचारियों के भी अलग-अलग तरह के ग्रुप्स हैं, उनकी आवश्यकताएं कैसी हैं, उनकी भूमिका कैसी है, ठीक है, उनकी अंडरस्टैंडिंग चीजों को लेकर के कैसी है, उनका काम किस तरह का है, ये सारी चीजें, उनकी आवश्यकताओं को, उनकी योग्यताओं को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, उनके एटीट्यूड्स कैसे हैं, उनका दृष्टिकोण कैसा है दुनिया को देखने का, सारी चीजों को समझने का। आपका काम क्या है एज ए मैनेजर कि आप संगठन के उद्देश्यों को पूरा करा पाओ। तो आपको समझना पड़ेगा कि ये लोग किस किस तरह की चीजों के उनके एटीट्यूड्स है, तो आपको उस हिसाब से बात करनी पड़ती है, है ना। अ, मेरा एक दोस्त था, वो अलग-अलग ग्रुप से बहुत कुछ, बहुत ही बड़े-बड़े लोग हैं, उनसे भी बहुत अच्छे से बात कर लेता था। कुछ लोग हैं जो, अ, काफी, अ, स्ट्रगल कर रहे हैं या अलग-अलग तरह का काम कर रहे हैं, उनसे भी बहुत अच्छी तरह से बात कर लेते हैं, तो उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। अलग-अलग तरह के ग्रुप से आप वो किस तरह से चीजों को, दुनिया को देखते हैं, वो किस तरह से चीजों को सोचते हैं, इस तरह से बात करना भी आना चाहिए कि आपका तभी प्रभावी संप्रेषण हो पाएगा और तभी प्रभावी निर्देशन हो पाएगा। तो ये वाला एस्पेक्ट हो जाता है। अब इसमें क्या हो जाता है, अन्य वस्तु स्थितियों को, मतलब जो भी उस टाइम की कंडीशंस, उनको भी आपको ध्यान में रखना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, कुछ लोग हैं जिनको चाहिए कि आप मेरी सैलरी बढ़ा दो सर तो हम अच्छा काम करेंगे, या आप कम से कम इतने पैसे दे दो। कुछ लोग बोलते हैं नहीं सैलरी आप भले ही मत दो लेकिन मेरा रोल तो बढ़ा कर दो, मुझे ज्यादा लोगों को देखना है, मुझे प्रमोशन दे दो, पदोन्नति दे दो। तो ये एक उदाहरण है खाली। तो आपको समझना पड़ेगा कि किस चीज को क्या चीज चाहिए, आपको उस हिसाब से थोड़ा डिसाइड करना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाता है हमारा कि आप उनकी आवश्यकताओं के हिसाब से तकनीकों की उपयुक्तता यूज करोगे कि किस तरह की टेक्निक यहाँ पर ज्यादा प्रभावी होगी। ऐसे ही नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रबंधकीय संप्रेषण का। हर लेवल पर जो भी मैनेजरियल लेवल्स हैं उन सारे ही लेवल्स पर अगर कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है उससे बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होने का मतलब क्या हुआ, पहली बात तो कि जो आदेश आ रहा है, जो अनुदेश है, जो इंस्ट्रक्शन है, उसमें बिल्कुल क्लैरिटी हो, उसमें कोई कंफ्यूजन ना हो, समझ रहे हैं।
अगर कोई कंफ्यूजन नहीं है तो सारे लोगों में क्या होगा, चीजें बहुत स्मूथ चलेंगी। तो पहली चीज तो ये आ जाती है कि प्रत्येक स्तर पर स्पष्ट अनुदेश हो, ठीक। अच्छा, अब आपने किसी अपने एम्प्लॉय को बताया, मान लीजिए यूनिटी ऑफ कमांड थी, तो आपको एक इंसान को, एक इंसान जो है, या आप एक ही इंसान से इंस्ट्रक्शन लोगे, ठीक, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। आप भी किसी और इंसान को कुछ बता रहे हो तो आप जिसको भी बता रहे हो उसको बता दिया आपने, लेकिन आपको एक ही इंसान इंस्ट्रक्शन देगा, ये होता है यूनिटी ऑफ कमांड में। अब क्या हो जाएगा इसमें, इस वाले केस में आपको वो बात समझ में आई या नहीं समझ में आई। मान लीजिए मुझे किसी ने कुछ समझाया कि आपको ये काम करना है, मैंने समझ लिया, तो हो सकता है वो कुछ और कहना चाह रहा हूं, मैंने कुछ और समझा, तो उसी टाइम पर जरूरी क्या है कि मुझसे वो फीडबैक ले ले कि तुमको ठीक से समझ में आया कि समझ में नहीं आया। तो वो फीडबैक हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिपुष्टि। प्रतिपुष्टि के द्वारा ये सुनिश्चित भी कर लो कि जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है वो समझ में आया है या नहीं समझ में आया, तो इससे कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। ये भी काफी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल है अच्छे निर्देशन के लिए। अगला पॉइंट आता है अनौपचारिक संगठनों का प्रयोग। कंपनी, फर्म, ये सारे बड़े फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, औपचारिक हैं, है ना, एक सिस्टम बना हुआ है, एक हायरार्की बनी हुई है, लेकिन हर तरह के संगठन में कुछ दोस्तों का ग्रुप बन जाता है, ठीक है। फैक्ट्री एम्प्लॉयज भी हैं, वो भी साथ में जाते हैं, तो उसमें भी हँसी मजाक चलता ही रहता है। तो आपको एक मैनेजर की तरह ये रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि कौन-कौन से ग्रुप्स बन गए हैं, उन ग्रुप्स में आप अलग तरह से बात कर सकते हो। तो उन ग्रुप्स को भी आप इस तरह से बात करो जिससे संगठन के उद्देश्यों की पूर्ति हो रही है और आपको पहचान पाओ। क्यों? क्योंकि ये रियलिटी है, ये रियलाइज करना कि अनौपचारिक संगठन तो बन ही गए होंगे, कौन कौन से बन गए आपको समझ में आना चाहिए। आपको देखना चाहिए अच्छा इन चार लोगों की बहुत अच्छी दोस्ती है तो इनसे हम एक साथ इस तरह की बात कर सकते हैं, ये सारी चीजें। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है? नेक्स्ट आता है नेतृत्व। आप खुद नेतृत्व कर रहे हो, आपका नेतृत्व ऐसा हो कि वो इंस्पिरेशनल हो, वो प्रेरणा दे रहा हो, वो ऐसा आपने एक परिवर्तन लेकर के आए और आप उसको खुद से अच्छे से एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, तो लोगों को डायरेक्शन का क्या फर्क पड़ेगा कि आपने बात तो खुद से कर ली लेकिन आप खुद से अच्छा काम नहीं कर रहे हो, आप सबको बता रहे हो सिर्फ। तो क्या हो जाता है कि आप अच्छा नेतृत्व खुद से करोगे, खुद अभिप्रेरित व्यक्तित्व रहेगा, मोटिवेशनल रहेगा, तो सारे लोगों के लिए डायरेक्शन की जो प्रोसेस है वो और ज्यादा प्रभावी हो जाएगी। आप खुद ही सोचिए, जो इंसान खुद से काम नहीं ठीक कर रहा वो डायरेक्ट करेगा तो आपको कैसा लगेगा? आपको लगेगा ये तो खुद तो काम करते नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है, कई ऑफिस में मैं ऐसा सुनता भी हूँ कि इनका खुद का काम चल नहीं रहा है ठीक से, बाकी सारे लोग को इंस्ट्रक्शन देते जा रहे हैं, तो उस तरह की स्थिति नहीं होनी चाहिए। और फिर होता है कि अनुसरण, फॉलो अप या फॉलो थ्रू। और फॉलो थ्रू में क्या होता है कि जो भी आपने इंस्ट्रक्शंस दिए उनका निरंतर पुनरीक्षण करते रहो कि जो आपने बोला था उसका यथावत पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि अगर मान लीजिए उसी के पालन में कठिनाइयां आ रही हैं तो उनका आप निराकरण करो, आप समझाओ, आप सुपरवाइज करो, आप उनका मार्गदर्शन करो, उनको समझाओ कि ये चीजें ठीक कर लो। लेकिन मान लीजिए आपने जो इंस्ट्रक्शन दिया था वो इतना प्रॉब्लमेटिक था कि उसका पालन हो ही नहीं सकता, या फिर वो इंस्ट्रक्शन ही गड़बड़ है, ऐसा भी कभी हो सकता है, तो अगर आवश्यकता पड़े तो आप उस इंस्ट्रक्शन को थोड़ा परिवर्तित भी कर दो। तो हम लोगों ने क्या देखा, ये सारी चीजें देख ली। अब हम लोगों का इस वाले चैप्टर में काफी जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है वो सारे कवर हो गए हैं। तो कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।
ApniClass का उद्देश्य आप सभी के लिए आप ही की भाषा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना है। कक्षा 12 तक के सभी प्रमुख विषयों पर हम वीडियोस बना रहे हैं और कुछ विषयों पर वीडियोस आपके अपने चैनल ApniClass की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अपलोड भी हो चुके हैं। ज्ञान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना बहुमूल्य योगदान जरूर दें। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।